कंप्यूटर सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को SUBSCRIBE करें। हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको फंक्शन की के बारे में बताऊंगा कि फंक्शन की का क्या यूज़ है, कैसे आप इसका यूज़ करके किसी भी शॉर्टकट काम को बहुत आसानी से कर सकते हैं। तो F1 से F12 तक हमारे कीबोर्ड में जो की होता है उसी को फंक्शन की बोलते हैं। टोटल ये 12 होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। F1 क्या करता है, जब आप अपने कीबोर्ड में F1 press करेंगे ना तो आपके सामने हेल्प मेनू ओपन हो जाएगा। ठीक है, आप कहीं भी काम कर रहे हैं, ब्राउज़र में है, एम एस वर्ड में है, कहीं भी है, F1 दबा दीजिए, हेल्प बॉक्स खुल जाएगा। F2 का काम क्या होता है, रीनेम करने के लिए। किसी भी फाइल फोल्डर को अगर आप नाम को चेंज करना चाहते हैं, बदलना चाहते हैं, तब आप F2 की प्रेस करिए। F3 function की क्या करता है, इसका काम हम सर्चिंग के लिए करते हैं। मान लीजिए आपको किसी भी पर्टिकुलर चीज़ को सर्च करना है, तब आप वहाँ पे F3 press करिए तो सर्चिंग वाला मेन्यू आपके सामने आ जाएगा। आप वहाँ पे वर्ड को सर्च करेंगे तो वो आपको मिल जाएगा। फंक्शन F4 का यूज़ हम करते हैं अल्ट के साथ। जब हम अल्ट के साथ फंक्शन की F4 को दबाते हैं तब इसका दो काम होता है। पहला तो आपके सिस्टम में जितने भी प्रोग्राम्स खुले हुए हैं उन्हें क्लोज़ करने का ये काम करता है, और सेकंड आपके सिस्टम को अगर आपको शट डाउन करना है तब आप कर सकते हो। रीस्टार्ट के लिए भी आप कर सकते हो, आपको बस एक नेविगेशन बार नीचे वाला दबाना होगा डाउन के लिए, तो रीस्टार्ट भी हो जाएगा। F5 का यूज़ हम करते हैं रिफ्रेश के लिए। अगर आप F5 press करेंगे तो आपका जो विंडो स्क्रीन है वो रिफ्रेश होगा, और साथ ही साथ मान लीजिए आप वेब पेज में काम कर रहे हैं, ब्राउज़र में हैं, तो पेज को रिलोड भी ये करता है। और पीपीटी में काम कर रहे हैं तो स्लाइड शो का काम भी हमारा F5 function की ही करता है। F6 का काम का है हाईलाइट एड्रेस बार। मान लीजिए आपने अपना ब्राउज़र ओपन कर रखा है और आपको कुछ सर्च करना है, तो आप वहाँ पे क्या करिए, F6 function की प्रेस करिए तो आपका जो एड्रेस बार है वो हाईलाइट हो जाएगा। अब आप डायरेक्ट कुछ भी सर्च कर सकते हैं। F7 function की क्या करता है, चेक स्पेलिंग। आपने अगर कोई स्पेलिंग बाय मिस्टेक गलत लिख दिया है तो आपके ग्रामर को ये चेक करता है और आप वहाँ पे फाइंड कर सकते हैं कि आपने ये वर्ड गलत लिखा है। फंक्शन की 8 यानी F8 क्या करता है, बूट मेन्यू के लिए काम करता है। मान लीजिए आपको अपने सिस्टम में बूट मेन्यू ओपन करना है, तब आप क्या करिए, F8 press करिए। F9 function की का काम क्या होता है, रिमूव सेलेक्टेड आइटम। मान लीजिए आपने किसी भी आइटम को सेलेक्ट करके रखा है, अब अगर आप F9 press कर देंगे तो वो आपके सेलेक्टेड आइटम को रिमूव कर देगा। फंक्शन की 10, F10 का यूज़ हम ज़्यादातर शिफ्ट के साथ करते हैं, तो जब आप शिफ्ट और F10 press करेंगे तो राइट क्लिक का काम ये करेगा। जिस तरह से हमारा माउस में राइट क्लिक हम करते हैं सेम उसी तरह से इसमें भी होगा। शॉर्टकट की होता है शिफ्ट F10, ठीक है, तो राइट क्लिक का पूरा काम ये करेगा। मान लीजिए आपका माउस ख़राब हो गया तब आप कर सकते हो। सेकंड इसका काम क्या होता है कि एम एस वर्ड में आपके मेन्यू बार को ये एक्टिवेट करता है, यानी आपके सामने एक मेन्यू बार खुल जाएगा अगर आप दबाएंगे तब।
एफ़ इलेवन क्या करता है? एफ़ इलेवन फंक्शन की की का यूज़ हम फुल स्क्रीन के लिए करते हैं, ठीक है। मान लीजिए आप कोई गाना देख रहे हैं, वीडियो ऑडियो कुछ भी सुन रहे हैं, आपको पूरा बड़ा स्क्रीन करना है, तब आप एफ़ इलेवन दबाइए। और मान लीजिए फिर से छोटा स्क्रीन करना है, फिर भी आप उसके लिए एफ़ इलेवन को ही प्रेस करिएगा। लास्ट में देखिए हमारा होता है एफ़ ट्वेल्व। एफ़ ट्वेल्व का यूज़ हम सेव एस के लिए करते हैं। मान लीजिए आपको कोई फाइल को सेव करनी है, सेव कर रखा है, दूसरे नाम को दूसरे नाम से सेव करनी है और किसी दूसरे लोकेशन में मान लीजिए करनी है, तो इस केस में आप सेव एस के लिए F12 प्रेस करेंगे। तो ये होता है हमारा F1 से लेके F12 तक टोटल 12 फंक्शन के। अगर आप इनका यूज समझ जाएंगे, आपको पता होगा, तो ये आपका टाइम बहुत बचाएगा, ठीक है। आप किसी भी काम को मिनटों में कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। प्रैक्टिकल आप अपने से ट्राई करिएगा करने का, अगर दिक्कत आती है तो मुझे कमेंट करिएगा, मैं इसका एक प्रैक्टिकल वीडियो भी बना के आपको दूंगा।